स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आपको गोरखपुर महानगर के स्मार्ट फूड स्ट्रीट जोन और इसके अलावा ताल बाज़ार, इन दोनों प्रोजेक्ट पर अपडेट देने जा रहे हैं, जो कि प्रेजेंट टाइम में गोरखपुर मरीन ड्राइव पर खुल चुका है। तो वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ताकि गोरखपुर में जो भी डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट चल रहे हैं उन सभी प्रोजेक्ट पर आपको वीडियो देखने को मिलती रहे। और गाइस अभी हम आ चुके हैं गोरखपुर के मरीन ड्राइव पर और अभी बज रहे हैं रात के 10 और आप ये नज़ारा देख पा रहे हो, काफ़ी शानदार नज़ारा गोरखपुर के मरीन ड्राइव का। और ऐसे तो गोरखपुर मरीन ड्राइव पर डे बाय डे नई नई चीज़ें खुलती जा रही हैं। इन्हीं में से एक है जो कि स्मार्ट स्ट्रीट फ़ूड जोन काफ़ी शानदार डेवलप किया गया है जीडीए के द्वारा, जिसमें लगभग डेढ़ करोड़ से लेकर के दो करोड़ रुपए तक खर्च हुए हैं। और आज मैं आपको पूरा पूरा उसका भी वीडियो दिखाने वाला हूं। इसके साथ साथ मैं आपको दिखाऊंगा कि गोरखपुर का ताल बाज़ार पहले से कितना ज़्यादा बदल चुका है। तो गाइस गोरखपुर का जो मरीन ड्राइव है एक वर्ल्ड क्लास मरीन ड्राइव के रूप में डेवलप हो रहा है। हर एक सुविधाएं गोरखपुर के मरीन ड्राइव पर अब मिलने लगी हैं, चाहे सो बड़े फाइव स्टार होटल्स हों, बड़ी बड़ी हाई राइज बिल्डिंग्स, अपार्टमेंट्स भी काफ़ी तेज़ी के साथ बन रहे हैं। तो वहीं इसी रामगढ़ ताल में क्रूज चलने लगा है, तो वहीं दूसरी तरफ नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग रेस्टोरेंट भी पूरी तरह से बनकर रेडी हो चुका है, उसका भी बहुत जल्द भव्य उद्घाटन होने वाला है। और गाइस ये है गोरखपुर का ताल बाज़ार और आप देख पा रहे हो इसको भी काफ़ी सुंदर तरीके से इसको बनाया गया है। और ऐसे तो अभी रात के 10 बज रहे हैं तो इसलिए भी भीड़ काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है, नहीं तो अब ताल बाज़ार में भी पहले से काफ़ी ज़्यादा भीड़ होने लगी है। इसमें आने के बाद आप यहाँ पर शॉपिंग कर सकते हो। शॉपिंग के साथ साथ इसमें फूड कोर्ट भी बनाया गया है। फूड कोर्ट के अलावा यहाँ पर गेमिंग जोन की भी सुविधाएं दी गई हैं। बच्चों को खेलने के लिए भी कई सारी व्यवस्थाएं की गई हैं इसी ताल बाज़ार में। तो ये काफ़ी शानदार इस ताल बाज़ार को डेवलप किया गया है। आप यहाँ पर shopping plus fooding plus gaming zone की भी सुविधाएं यहाँ पर दी जा रही हैं। तो वहीं गाइस अब हम आपको दिखाते हैं गोरखपुर का स्मार्ट स्ट्रीट फूड कितना शानदार डेवलप किया गया है। तो ये जो आप वीडियो में देख पा रहे हो, तो इसी के अंदर डेढ़ सौ से लेकर के 200 की संख्या में स्मार्ट स्ट्रीट फूड्स की दुकानें इसमें खुलने जा रही हैं। ऐसे तो लगभग लगभग देखा जाए तो काम को पूरा कर लिया गया है और धीरे धीरे स्मार्ट स्ट्रीट फूड की जो भी दुकानें हैं फास्ट फूड की, वो सभी खुलने लगी हैं। लेकिन अभी भी पूरी तरह से खुलने में देखा जाए तो लगभग एक डेढ़ महीने का समय भी और लग सकता है, तब जा कर के सभी की सभी स्ट्रीट फूड्स की जो भी शॉप्स हैं वो खुल जाएंगी। और यहाँ पर आने के बाद आप फास्ट फूड का आनंद भी ले सकोगे। और इस स्ट्रीट फूड को एकदम स्मार्ट तरीके से डेवलप किया गया है। डेढ़ से दो करोड़ रुपए के आसपास जीडीए ने इस प्रोजेक्ट पर खर्च किया है।
ऐसे तो शुरुआत में तो इसको गोरखपुर के मरीन ड्राइव वाले रोड में एकदम फ्रंट पर बनाया जा रहा था, लेकिन उससे प्रॉब्लम ये हो रही थी कि रामगढ़ झील का जो एरिया है वह पूरी तरह से ढक जा रहा था इन सभी स्मार्ट फूड की शॉप से। फिर उसको वहाँ से फिर दोबारा से इस नई जगह पर शिफ्ट किया गया है और जो लोकेशन है, लोकेशन तो इसका ऐसी मरीन ड्राइव पर है, लेकिन रामगढ़ झील की तरफ ना होकर के इसको दिग्विजय नाथ पार्क में शिफ्ट किया गया है। और यहाँ पर आने के लिए इसका रास्ता किधर से है तो मैं आपको बता दूं कि नौका विहार पर जो पार्किंग स्थल है, यानी कि जहाँ से आप अपनी बाइक पार्क करते हो, तो बस उसी पार्किंग से ही आप सीधा यहाँ पर इस स्मार्ट स्ट्रीट फूड्स में आ सकते हो। और ताल बाज़ार और स्मार्ट स्ट्रीट फूड्स की जो भी ये शॉप्स बनाई गई है दोनों अगल बगल में ही है। तो गाइज़ गोरखपुर के इस इलाके को काफ़ी सुंदर तरीके से डेवलप किया जा रहा है और ख़ास तौर पे रात के समय तो इधर का जो नज़ारा है काफ़ी शानदार है। और बहुत जल्द गाइज़ अगर सब कुछ अच्छा रहा तो इधर के एरिया को लंदन के तर्ज पर डेवलप किया जाएगा। कहने का मतलब यह है कि बहुत जल्द गोरखपुर के मरीन ड्राइव पर लंदन आई से भी बड़ा झूला देखने को मिल सकता है। ऐसे तो जीडीए इस प्रोजेक्ट को लेकर मीटिंग पे मीटिंग रख रहा है और कल 2 अगस्त को प्री बिड मीटिंग खुलने वाला है। अब देखना यह है कि कौन-कौन सी कंपनियों ने गोरखपुर में लंदन आई से भी बड़ा झूला बनाने के लिए आवेदन दिया हुआ है। अब ये तो अब कल के डेट में पता चलने वाला है। और अभी तक अपने इंडिया में भी लंदन आई जैसा झूला कहीं पर नहीं है, ऐसा फर्स्ट टाइम अपने गोरखपुर में ही होने जा रहा है। और गाइस गोरखपुर में बनने वाले लंदन आई को लेकर जैसे हमें कोई नई अपडेट मिलेगी मैं आपको दोबारा वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूं। और बता दूं कि गोरखपुर में बनने वाला लंदन आई एक सौ इक्यावन मीटर ऊंचा होने वाला है। और गाइस इस गोरखपुर के मरीन ड्राइव पर तो प्रोजेक्ट्स की भरमार हो चुकी है। जितना अंदाज़ा आप लगा सकते हो उससे भी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स अब भी इस प्रेजेंट टाइम में गोरखपुर के मरीन ड्राइव पर चल रहे हैं। होटल ताज से लेकर के इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर तमाम बड़ी परियोजनाएं प्रेजेंट टाइम में चल रही हैं, जिनमें से होटल ताज, होटल अपार्टमेंट्स ये सब प्रोजेक्ट तो कंस्ट्रक्शन में है, जबकि इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर का भी काम बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है। उसको लेकर भी जीडीए की तरफ से मंजूरी दी जा चुकी है। तो गाइज अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में फिर किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।